Fund limit options in HDFC securities, इसको लेके काफ़ी सारा क्वेश्चंस है कि फंड लिमिट कब यूज़ किया जाता है, इसका उपयोग क्या-क्या होता है। तो देखिए, फंड लिमिट एक्चुअली यूज़ होता है Emargin ट्रेड के टाइम। Emargin ट्रेड के time, not for buying, during buying, but for selling. जब आप सेल करोगे स्टॉक को तभी जाके आपका फंड लिमिट जो ऑप्शन है वो यूज़ होगा। तो फंड लिमिट ऑप्शन आपका यूज़ नहीं होगा अगर आपके पास HDFC securities का Demat अकाउंट है और आपका बैंक भी HDFC से है, तो दोनों अगर आपके पास है एंड वो लिंक है HDFC securities के साथ HDFC bank, तब जाके आपको फंड लिमिट का ज़रूरत नहीं पड़ेगा अनटिल अनलेस आप Emargin में ट्रेडिंग करते हो तो। तो फंड लिमिट एक्चुअली दोस्तों, फंड लिमिट एक्चुअली मीनिंग है कोई भी अमाउंट को ब्लॉक कर देना। मान लीजिए आपने कोई फाइव थाउजेंड रुपीज़ का शेयर खरीद रहे हो या फिर IPO खरीद रहे हो, तो five thousand you will block, fund limit में जाके इसको ब्लॉक करना होता है। और फिर आप जब खरीद लेते हो तो फाइव थाउजेंड वहाँ से निकल जाता है, कट जाता है। अगर आप नहीं खरीदते हो आप उसको आप रिलीज़ कर सकते हो, रिलीज़ करते ही आपके बैंक अकाउंट में वो पैसा आ जाता है। तो आपको मैं दिखा देता हूँ, फंड लिमिट में जब से आप क्लिक करोगे यहाँ पे आपको दो ऑप्शन दिखाई देगा, add funds and release funds. ठीक है, तो आपको फंड अगर ऐड करना है तो आप ऐड फंड्स पर क्लिक करोगे। फॉर एग्जांपल आपने Emargin पर कोई भी शेयर्स खरीदा है तब तो आपका बैंक अकाउंट से सीधा कट जाएगा पैसा, ठीक है। बट वही Emargin का स्टॉक अगर आप सेल करना चाहते हो तो पहले आपको वही अमाउंट जितना आप पैसा का सेल करना चाहोगे, क्योंकि Emargin एक्चुअली आप उधार लेते हो, राइट, मतलब फाइव, मान लीजिए आप फिफ्टी थाउजेंड प्राइस का स्टॉक आप खरीदते हो।